हेलो फ्रेंड्स, mobile pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के बीच एक नए इंट्रोडक्टरी सेशन के साथ उपस्थित हुआ हूं। इस सेशन में दोस्तों हम लोग भारतीय संविधान में नागरिकता विषयक जो अनुच्छेद हैं उनके विषय में पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों भारतीय संविधान में जो नागरिकता से संबंधित अनुच्छेद है उन्हें देखेंगे एक एक करके। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, नागरिकता से संबंधित जो अनुच्छेद है वह अनुच्छेद है अनुच्छेद पांच से लेकर के अनुच्छेद ग्यारह, ठीक। तो दोस्तों देखिए अनुच्छेद पांच क्या कहता है। दोस्तों यह अनुच्छेद यह कहता है कि अनुच्छेद में संविधान के प्रारंभ में नागरिकता किस प्रकार होगी यह वर्णन किया गया है। तो दोस्तों यदि कोई व्यक्ति भारत में जन्मा हो तो वह भारत का नागरिक होगा। यदि उसके माता पिता का भारत में जन्म हुआ हो तब भी वह भारत का नागरिक होगा। उसके माता पिता में से कोई भी एक भारत में जन्मा हो तो वह भारत का नागरिक होगा। दोस्तों यदि कोई व्यक्ति संविधान लागू होने से पूर्व लगातार पांच वर्षों तक भारत में रहा हो, चाहे दोस्तों वह उसका जन्म बाहर ही हुआ हो, तो भी वह दोस्तों भारत का नागरिक होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों छठे अनुच्छेद की तरफ। छठा अनुच्छेद कहता है, इस अनुच्छेद में पाकिस्तान से भारत आने वालों की नागरिकता के विषय में दोस्तों बताया गया है, उसका वर्णन है। उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस इस डेट तक दोस्तों जो पाकिस्तान से भारत आ गए थे उन्हें भारत की नागरिकता मिल गई थी। देखिए दोस्तों, वे लोग जो उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस तक या उससे पहले भारत में आ गए हों वो भारतीय नागरिक होंगे। वे लोग जो उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद भारत में आए उन्हें भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन देना होगा। लेकिन दोस्तों इसके इस डेट तक या इससे पहले दोस्तों जो आ गए थे उन्हें कोई आवेदन नहीं देना होगा। चलिए अनुच्छेद नंबर सात क्या कहता है, भारत से पाकिस्तान जाने वालों की नागरिकता के विषय में इसमें वर्णन है, ठीक है। दोस्तों एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को जो लोग पाकिस्तान को चले गए वे भारत के नागरिक नहीं माने जाएंगे, किंतु उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले भारत जो वापस आ गए, ठीक है, वो भारत के नागरिक होंगे, ठीक। तो देखिए दोस्तों एक मार्च, मान लीजिए कोई एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान चला गया तो और फिर उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस तक वो भारत में फिर अचानक से वापस भी आ गया तो भी वह भारत का नागरिक मान लिया जाएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों अनुच्छेद आठ क्या कहता है, इस अनुच्छेद में भारत के बाहर जन्म लेने वालों की नागरिकता के विषय में वर्णन है, ठीक है। ऐसे व्यक्ति जो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अंतर्गत भारत के नागरिक थे वो भी भारत के नागरिक होंगे। दोस्तों जो भारत के बाहर जन्म लेने वाले हैं उनकी नागरिकता दोस्तों नहीं, उनकी नागरिकता कैंसिल हो जाती है, वो भारत के नागरिक नहीं माने जाते, ठीक है, जिनका जन्म भारत के बाहर हुआ रहता है। चलिए अनुच्छेद नंबर नौ क्या कहता है, इस अनुच्छेद में दोस्तों विदेशी नागरिकता लेने वालों की नागरिकता के विषय में वर्णन है। मतलब कि दोस्तों इंडिया में डुअल Citizenship का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, डुअल Citizenship का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, दोहरी नागरिकता नहीं मानी जाती भारत में। यदि कोई व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर ले तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों दसवें अनुच्छेद की तरफ। यह कहता है दोस्तों कि नागरिकता संबंधी कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल किसके पास है? संसद के पास है। और दोस्तों कानून बनाए गए या उनमें सुधार कब कब किया गया? तो सन 1955, 1986, 1992, 2003, 2005, 2015 और रिसेंट में दोस्तों 2019। तो ये प्रश्न पूछा जा सकता है रिसेंट में कब हुआ है और दोस्तों पहले सबसे पहली बार कब बनाया गया था? तो 1955 में बनाया गया था और रिसेंट में 2019 में हुआ था, ठीक है। और एक बात यह अनुच्छेद कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति जो इस भाग के पूर्वगामी प्रावधानों के तहत भारत के नागरिक है या किसी भी कानून के प्रावधानों के अधीन होगा जो संसद द्वारा तैयार किया जा सकता है, ऐसे नागरिक बने रहेंगे, ठीक है। तो आशा है आपको समझ आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अनुच्छेद 11 की तरफ। यह कहता है दोस्तों कि नागरिकता विषयक कानूनों में केवल और केवल संसद जो है वह परिवर्तन कर सकता है, इसके अलावा और कोई परिवर्तन नहीं कर सकता। संसद के अलावा आप कहिए कि कार्यपालिका परिवर्तन कर देगी या न्यायालय परिवर्तन कर देगा तो उसके पास ऐसे अधिकार नहीं रहते, ठीक है। तो नागरिकता के विषय पर विधि बनाने का अधिकार केवल और केवल किसके पास है दोस्तों? संसद के पास है। दोस्तों यह एक छोटा सा इंट्रोडक्टरी सेशन था जिसके विषय में मैंने आपको बताया। इससे संबंधित पीडीएफ आपको कमेंट सेक्शन में प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों इसी तरह के छोटे से इंट्रोडक्टरी सेशंस के साथ मैं आप लोगों के बीच आता रहूंगा। Please like, share and subscribe our channel. Thanks.